दरवंगार तारा मंदल आज से आम लोगों के लिए खुला और आंत्रिक्ष के हल चलों से लोग बोस रखेंगे वी परूझ कि इसमें ब्रामन के बारे में बहुत कुछ और वीडियो के माधिन से समझाये गया सभी बाते लोगों के लिए ज्यान वर्दु के जिससे लोगों को काफी लाभ मिलेगा वहीं तारमंडल खुनने के साथ ही तारमंडल की सेयर करने आए बच्चों में काफी उत्वाहत देखन निकली स्कूली चात्रा संतोसी सुमन ने बदाया कि उसमें विज्ञान की किताब में जो परहत था उन सबको जीवंत रूप से देखकर बहुत खुशी हुए और बहुत कुछ नया स्थीखने को मिला है वहीं संतोसी ने कहा कि मैं अपने मित्रों से भी कहूंगी कि वह अव उनने बताया कि इस तारा मंडल की सबसे खास बात है कि यहां 3D एफेक्ट में तारा मंडल को देखने का अफसर मिलता 3D एफेक्ट में ऐसा लगता है कि मानुत तारा मंडल हमारे आखों के ठीक पास है यह तारा मंडल यहां के लोगों के लिए गर्व की बात इसके साथ ही लोगों के लिए रोजकार का सिर्चन होता है वहीं तारा मंदल के परभारी स्थरभंगा भी अंतरन महाविद्याले के प्रधान ध्यापक संदीब तिवाई ने बता है कि लोगों का रुछान काफी अच्छा देखने को में बढ़ाएं साथ ही जिन लोगों को ऑनलाइन बुफिंग में दिक्कत है आ रहे हैं उनके लिए हमारे इंचार्ज के दुवारा काउंटर पर टिकट कटाने की वेवस्था ठीटी हैं जिसे लोगों को सफूलियत मिले वहीं उन्होंने बताया कि सब्सक्राइब कर सकते हैं वहीं इन्होंने बताया कि तारा मंदल में 17150 लोगों को बैठने की वेवस्था है तथा चार में इसका संचालन किया जा रहा है वहीं दूसरा 3D show 12 बशकर 15 बजे शिरू होगा वहीं तीसरा 2D show 2 बशकर 15 बजे शिरू होगा तथा 14 बशकर 3D show कर 15 बजे शुरू होगा बताते चले कि वर्ष 2018 में निर्मान कारशे के लिए खुल 164 करोर रुपए के भज़त की गुशना थी गए थी और पहले चरण का निर्मान दिसंबर 2022 तक पूरा फो गया था और दूसा चरण जनवरी 2023 में पूरा हुआ आप जो क्लास में जो पढ़ते हैं इस्कुल में उसमें सब्जेक्ट में भी देखा जाता है और तरह मंडल को बारे में तो तारह मंडल देखने के लिए तो पता निथा ओनलाइन होता है अच्छा है मतलब इतना डिवलप कर रहा है तो अच्छा लगता है पतना के बाद बिहार में दूसरा सबसे बड़ा तारह मंडल दरूना है वहां देखे थे और यहां देखे हैं क्या लगा क्या मौसूस कैसा कर रहा है अच्छा मौसूस कर रहा है इस निउस के प्रायोजक है मेम साब लेडी इस वेर एडरेस सिरी सेंटर नेर ली शोरून सुबास चोंग दरूंगा